K C Samota YouTube channel पर आपका स्वागत है। साथियों, आज के व्याख्यान में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ राजेंद्र प्रसाद सिंह की कलम से अन्यों का गौरवशाली इतिहास। अपने इतिहास को जाने, जो कि read write and fight movement का सबसे बड़ा हिस्सा है। sant kabir जुलाई से लेकर sant धन्ना, sant सुंदरदास, फणीश्वरनाथ रेणु, विजयदान देथा, ललई सिंह यादव का इस साहित्य में गौरवशाली इतिहास की क्या भूमिका रही है, आइए इसके बारे में संक्षिप्त रूप से हम बातचीत करते हैं। ये व्याख्यान लिया गया है हिंदी साहित्य इतिहास का बहुजन पक्ष, संपादक हैं प्रमोद रंजन। आइए साथियों, जानते हैं उन लोगों के बारे में जो एक गौरव की अनुभूति हमें कराते हैं और यह गौरव हमें हमेशा प्रेरणा देता है इस बात के लिए कि हमें भी उन्हीं के इस इतिहास को, गौरवशाली इतिहास को अपनी प्रेरणा शक्ति बनाकर उन्हीं नक्शे कदम पर आगे बढ़ना चाहिए। साथियों, kabir से लेकर आधुनिक काल तक obc साहित्य के प्रमुख रचनाकारों का संक्षिप्त परिचय, उनकी उपलब्धियों का काल क्रमानुसार विवरण यहाँ प्रस्तुत है। sant kabir. Kabir का जन्म तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। वे जाति के जुलाहे थे और काशी में निवास करते थे। Kabir ने जाति प्रथा, वर्णाश्रम धर्म, छुआछूत, धार्मिक आडंबर, मूर्ति पूजा, अवतारवाद, सामाजिक कुप्रथाएं, अंधविश्वास आदि का घोर विरोध किया। उनकी संकलित रचना का नाम बीजक है। साखी, शब्दी, रमैनी उसके तीन भाग हैं। sant धन्ना, धन्ना भगत के नाम से इनको जाना जाता था। धन्ना भगत का जन्म 1415 ईस्वी में राजस्थान के टोंक इलाके में धुआन गांव में हुआ था। भक्तमाल में इनके उज्ज्वल चरित्र का वर्णन है। ये जाति के जाट थे। इनके रचित चार पद गुरु अर्जुन देव द्वारा संपादित आदि ग्रंथ में संग्रहित हैं। धर्मदास। धर्मदास का जन्म वैश्य कुल में मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ में हुआ था। इनका जीवन काल संवत चौदह सौ पिचहत्तर और पंद्रह सौ पिचासी के बीच अनुमानित किया गया है। इनका प्रमुख ग्रंथ शुक निधान है। कहा जाता है कि धार्मिक अनुष्ठान, व्रत पूजा आदि के विरोध में इन्होंने जो काव्य लिखा उसके लिए बांधवगढ़ नरेश ने इन्हें दंडित भी करना चाहा। कृष्णदास। कृष्णदास अष्टछाप के प्रमुख कवि हैं। इनका जन्म चौदह सौ छियानवे में गुजरात के चिलोत्रा नामक गांव में कुनबी पटेल के घर हुआ था। इनके शताधिक फुटकर पद उपलब्ध हैं। पांचवें sant हैं sant सिंगा। sant सिंगा का जन्म 1519 में मध्य भारत की रियासत वडवानी के खजूर गांव में हुआ था। वे जाति के ग्वाल थे। उनके अनुसार परम तत्व की खोज में मंदिर, मस्जिद और तीर्थों में जाने की आवश्यकता नहीं है। गंगा, यमुना आदि में स्थान करना, स्नान करना व्यर्थ है। सिंगा जी का दृढ़ उपदेश, सिंगा जी का आत्मध्यान, सिंगा जी का नरद, सिंगा जी की वाणी, सिंगा जी के भजन आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। sant सेन का जन्म 1540 ईस्वी में अनुमानित किया गया है। ये जाति के नाई थे। भक्तमाल में इनकी प्रशंसा है। आदि ग्रंथ में इनका एक पद संकलित है। sant दादू दयाल। दादू दयाल का जन्म पंद्रह ईस्वी में अहमदाबाद में हुआ। वे जाति के धुनिया थे। वे भी kabir की भांति मानवतावाद के समर्थक हैं। हरड़े वाणी, अंगवधु आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। sant लालदास। लालदास जी का जन्म पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में हुआ था। ये जाति के हलवाई थे। इन्हें अवधि में कृष्ण काव्य का प्रणेता माना जाता है। इनकी प्रमुख कृति हरिचरित है। इसका फ्रेंच भाषा में भी अनुवाद हुआ है। सुंदरदास। सुंदरदास का जन्म पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में जयपुर राज्य की प्राचीन राजधानी धूसा नगर में एक वैश्य परिवार में हुआ था। इनकी विचारधारा दादू दयाल से प्रभावित है। इनकी कुल बयालीस रचनाएं प्रसिद्ध हैं। ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास इनकी सर्वाधिक प्रमुख कृतियां हैं। पतिराम। पतिराम महाकवि केशवदास के ओरछावासी मित्र थे। ये जाति के सुनार थे। इनका समय संवत 1660 के आसपास है। इनकी फुटकर रचनाएं प्राप्त हैं। बुला साहब। बुला साहब का जन्म सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में गाजीपुर जिले के भुरकुड़ा नामक गांव में हुआ था। ये जाति के कुनबी या कुर्मी थे। इनकी रचनाओं का संग्रह बुला साहब का शब्दसार है। ये kabir, सेन, रैदास जैसे कवियों से प्रभावित थे। दरियादास। दरियादास नामक दो sant हुए, एक बिहार के थे और दूसरे मारवाड़ के। बिहार वाले दरियादास दर्जी परिवार के थे और मारवाड़ वाले धुनिया थे। बिहार वाले दरियादास का जन्म रोहतास जिले के दरकंदा नामक गांव में संवत सोलह सौ इक्यानवे में हुआ था और मारवाड़ वाले दरियादास का जन्म मारवाड़ के जैतारण नामक गांव में संवत सत्रह सौ तैंतीस में हुआ। बिहार वाले दरियादास की कुल मिलाकर बीस रचनाएं हैं, जबकि मारवाड़ वाले दरियादास की रचनाएं दरिया साहब वेल रेडियर प्रेस में संग्रहित हैं। दोनों दरियादास माला, तिलक, छाप आदि की निंदा की है। अन्य संतों की भांति दोनों मूर्ति पूजा, अवतारवाद, जाति प्रथा आदि के विरोधी थे। पलटू साहब। पलटू साहब का जन्म फैजाबाद जिले के जलालपुर गांव में हुआ। इनकी जन्मतिथि ज्ञात नहीं है, पर ये शुजाउद्दौला के समकालीन थे और अठारहवीं शताब्दी में वर्तमान में थे। जाति के कांदू बनिया थे। वे जाति प्रथा और वर्णाश्रम जैसी परंपराओं के विरुद्ध थे। आत्मक्रम, बानी, ककहरा, रेखता, झूलना आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। चरणदास। चरणदास अलवर के दहरा गांव के ढूसर बनिया थे। इनका असली नाम रणजीत था।
इनका जन्म सोलह सत्रह सौ साठ ईस्वी में हुआ, संवत सत्रह सौ साठ में हुआ। ब्रजचरित, योग संदेश सागर, ज्ञान स्वरोदय, भक्ति सागर, कुरुक्षेत्र लीला, माखन चोरी लीला, ब्रह्म ज्ञान सागर इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। टेकमन राम टेकमन राम चंपारण ज़िले के झांकरा गाँव निवासी थे। ये जाति के लोहार थे। ये सरभंग संप्रदाय के प्रमुख कवियों में से हैं। इनके लगभग एक हज़ार भजन और भक्ति गीत मिलते हैं। टेकमन राम अठारहवीं सदी के कवि हैं। भीनक राम भीनक राम में सरभंग संप्रदाय के अठारहवीं सदी के कवि हैं। इनका जन्म सहुरवा गोनरवा चंपारण में हुआ था। ये जाति के तत्वा थे। इनकी रचनाएँ भोजपुरी में मिलती हैं। बालखंडी रामप्रिय शाह का जन्म महाराजगंज पिपरा गोविंदगंज में अठारह विक्रम संवत में हुआ था। ये जाति के साहू थे। इनके भोजपुरी में लिखे फुटकर मिलते हैं। ठाकुर ठाकुर का जन्म छपरा के साहबगंज मोहल्ले में एक कांदू भड़बूजा परिवार में हुआ था। ये हिंदी के कवि पजनेश के समकालीन थे। इनका समय उन्नीसवीं सदी का पूर्वार्ध है। इनके लिखे भजन, कवित आदि मिलते हैं। दीहल राम दीहल राम का जन्म उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में फतुआ में हुआ था। ये जाति के ठटेरा थे। अनुभव प्रकाश इनकी प्रमुख रचना है। हरिचरण दास हरिचरण दास का जन्म अठारह में पूर्णिया ज़िले के कस्बा नामक स्थान पर हुआ था। ये जाति के अग्रहरी वैश्य थे। इनकी दो रचनाएँ हरिचरणामृत, सतसई और चिंतामणि। महेश दास महेश दास पटना के निवासी थे और जाति के कहार थे। इन्होंने अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में एकादशी महात्म्य की रचना की थी। रामशरण लाल रामशरण लाल का जन्म अठारह सौ उनहत्तर में दाऊद नगर गया जिला में हुआ। ये जाति के केसरवानी बनिया थी। गंगा लहरी प्राचीन और अर्वाचीन कवियों के रेखा चित्र तथा कवियों और लेखकों के हस्तलेख इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। इनकी पुस्तकों महात्मा गांधी ने अपनी सम्मति दी है। गंगा प्रसाद गंगा प्रसाद का जन्म अठारह सौ पिचहत्तर में हसुआ जिला गया में हुआ। ये जाति के तेली थे। इनकी कविताएँ ब्रज भाषा में हैं। साहू मित्र, तेली समाचार आदि में आपकी रचनाएँ प्रकाशित होती थी। तेली वेश्य हितकारिणी तथा अछूतोद्धार इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। जेपी चौधरी जेपी चौधरी का जन्म मिर्जापुर ज़िले के अदलहाट नामक गाँव में अठारह सौ इक्यासी में हुआ था। ये जाति की कोयरी थे। इन्होंने हिंदी, फारसी, उर्दू, अंग्रेज़ी, संस्कृत, वैदिक संस्कृत का गहन अध्ययन किया था। इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं कुशवाहा वंश परिचय, वैदिक वर्ण व्यवस्था, हरिजन मंदिर प्रवेश, क्या हनुमान जी बनार थे बानर थे, पौराणिक तीर्थ मीमांसा, मूर्ति पूजा प्रश्नोत्तरी आदि। इसके अतिरिक्त इन्होंने कोयरी हित चिंतक और पाखंड कंठीनी पताका जैसे जैसी समाज सुधार पत्रिकाओं का संपादन भी किया। रजनीकांत शास्त्री रजनीकांत शास्त्री का जन्म अठारह सौ इक्यासी में शाहाबाद ज़िले में एकोना बढ़ेरा में हुआ। ये जाति के साहू थे। सिद्धांत कौमुदी तथा मानस मीमांसा इनकी प्रसिद्ध रचना है। सिद्धांत कौमुदी में व्याकरण की एक हज़ार नियम की चर्चा है। गोपीचंद गुप्त बड़गवे गोपीचंद गुप्त बड़गवे का जन्म अठारह सौ पिचासी में हसुआ गया में हुआ। इन्होंने ग्यारह वर्षों तक जाति पत्रिका माहूरी मयंक का संपादन किया। ये ब्रज भाषा के कवि थे। माहौरी जाति सुधार, माहौरी मंडल नाटक, चेतावनी चाबुक, तेजा, नाच आदि की इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। गंगा प्रसाद सेठ गंगा प्रसाद सेठ का जन्म अठारह सौ पिचासी पुराने गोदाम मोहल्ले में गया में हुआ। ये अनेक वर्षों तक रैनियार नवयुग सभा में सभापति रहे। इनकी रचनाएँ खड़ी बोली में हास्य विनोदपूर्ण हैं।
मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश में झांसी के पास चिरगांव में अठारह सौ छियासी ईस्वी को गहोई जाति के कनकनी बनिया परिवार में हुआ था। साकेत, भारत भारती, जयद्रथवध, द्वापर, सिद्धराज, नहुष, यशोधरा, जय भारत, विष्णुप्रिया आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। अनघ चंद्रहास, तिलोत्तमा, विसर्जन आदि उनके प्रमुख नाटक हैं। भिखारी ठाकुर। भिखारी ठाकुर का जन्म अठारह सौ सत्तासी में सारण जिले के कुतुबपुर नामक गांव में हुआ। ये भोजपुरी के शेक्सपियर कहे जाते हैं। इनके समाज सुधारक संबंधी नाटक अत्यंत लोकप्रिय जाति के नाई थे। नाई बहार जातीय चेतना की सशक्त रचना है। अंबिका प्रसाद गुप्त। अंबिका प्रसाद गुप्त का जन्म अठारह सौ अट्ठासी में काशी के हलवाई परिवार में हुआ था। वे जयशंकर प्रसाद के भांजे थे। शिव मोहिनी, रुद्रगुप्त, कवि किंकर, हिंदी प्रेमी अर्जुन, सच्चा मित्र या जिंदे की लाश उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रमुख कवि जय जयशंकर प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी में वाराणसी में हुआ। यह हलवाई बनिया थी। झरना, आंसू, लहर, कामायनी इनकी प्रमुख कृतियां हैं। जन, मेई जय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, धूर्स्वामिनी, अजात शत्रु आदि इनके प्रमुख नाटक हैं। छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल उनकी कहानी संग्रह तथा कंकाल, तितली, इरावती उनके उपन्यास हैं। रूपनारायण गुप्त, इनका जन्म 1890 में कमगर गली मोहल्ले पटना सिटी में हुआ। ये जाति के बनिया थे। इन्होंने व्यापार शिक्षा नामक एक महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी है। इन्होंने कोई चार वर्षों तक भारत मित्र में कार्य संपादन किया। छेदीलाल सुचीलाल लाल। छेदीलाल सुचीलाल लाल का जन्म अठारह सौ नब्बे ईस्वी में पुरानी गोदाम मोहल्ले गया में हुआ। रौनियार पत्रिका की संपादकीय विभाग में इन्होंने कोई एक वर्ष तक काम किया। जाति के साव थे। इनकी रचनाएं समाज सुधार से उत्प्रोत हैं। लक्ष्मी नारायण गुप्त, इनका जन्म मुजफ्फर में हुआ। ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के साथ असहयोग आंदोलन में सक्रिय रहे। इन्होंने मुजफ्फरपुर से रौनियार हितैषी नामक मासिक पत्रिका का संपादन किया। समाज हित में इनके अनेक लेख हैं। रामलोचन शरण बिहारी। रामलोचन शरण बिहारी का जन्म मुजफ्फरपुर जिला के राघापुर गांव में अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। ये जाति के साहू थे। व्याकरण बोध, बाल रचना, रचना चंद्रोदय, राष्ट्रीय साहित्य, इतिहास परिचय, मनोहर पोथी आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। चतुर्सेन शास्त्री। चतुर्सेन शास्त्री का जन्म सोनार परिवार में बुलंदशहर जिले के चांदोग गांव नामक गांव में हुआ। अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था। उन्होंने नाटक, उपन्यास, जीवनी, संस्मरण आदि विभिन्न विधाओं में लिखे हैं, लिखा है। उनकी कोई एक सौ सत्तर रचनाएं हैं। वैशाली के नगरवधु, सोमनाथ, वयण शाम, गोली, सोना और खून आदि इनके प्रमुख उपन्यास हैं। उनके उपन्यास वयन राक्षाम नामक नायक राम नहीं बल्कि रावण है। हवलदारी राम गुप्ता हलदर। हवल हवलदारी रामगुप्त हलदर का जन्म अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में हरिहरगंज पलामू में हुआ। इन्होंने रौनियार वैश्य तथा रौनियार बंधु नामक दो मासिक पत्रिकाओं का संपादन किया। इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस में परम मंडलीय रौनियार वैश्य सभा तथा उन्नीस सौ इक्यावन में अखिल भारतीय रौनियार वैश्य महासभा का सभापतित्व किया। हिंदी में इनकी कोई पच्चीस पुस्तकें हैं। उपन्यास, नाटक आदि के अलावा इन्होंने पलामू का व्रत इतिहास लिखा। अनूप मंडल। प्रसिद्ध कथाकार अनूप मंडल का जन्म अठारह सौ छियानवे ईस्वी में समेली जिला पूर्णिया में हुआ। ये जाति के केवर्त थे और जातीय चेतना विकसित करने के लिए केवर्त कौमुदी का संपादन किया करते थे। इनकी कोई सोलह उपन्यास हैं। इंद्रजीत लाल कटरियार कुटरियार। इंद्रजीत लाल कुटरियार का जन्म अकबरपुर गया में अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ। इन्होंने कोई एक वर्ष तक जातीय पत्रिका माहुरी मयंक के संपादन कार्य में योगदान दिया। इनकी रचनाएं समाज सुधार संबंधित हैं।
गंगा प्रसाद जायसवाल ठटेरी बाजार ठुमराव के निवासी थे। इनका जन्म वैश्य परिवार में अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ। इनकी सात पुस्तकें प्राप्त हैं। राजपुरी ब्राह्मणों के नाम खुली चिट्ठी, मछली मांस निषेध आदि इनकी वर्णाश्रम धर्म के विरुद्ध लिखी प्रमुख पुस्तकें हैं। दुर्गेश नंदन माणिक, इनका जन्म उन्नीस सौ ईस्वी में पुरानी गोदाम मोहल्ला गया में हुआ। ये गया से प्रकाशित रोनियार बंधु मासिक पत्रिका के सह संपादक थे। निर्गुण सिंह खाली, इनका जन्म नीलकंठ टोला थाना मनेर जिला पटना में हुआ। उन्नीस सौ सोलह में मनेर स्कूल से मिडिल पास हुए। विदेशिया नाच, यादव श्राद्ध संकेत, वर्णाश्रम विचारधारा, गोपायन, परिवर्तन, अहीर और उपदेशक, लोरिकायन, भारत की स्वतंत्रता और पिछड़ा वर्ग आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। ललई सिंह यादव, ललई सिंह यादव का जन्म 1911 ईस्वी में जिला कानपुर के गांव कठारा रेलवे स्टेशन झिंझंग के रहने वाले गज्जू सिंह यादव के घर हुआ। घर में वो ये शोषितों के सच्चे मसीहा थे। उन्होंने शोषितों पर धार्मिक डकैती, शोषितों पर राजनीतिक डकैती, अंगुलीमाल नाटक, शंभुक वध नाटक, एकलव्य नाटक, नाग यज्ञ नाटक, सामाजिक विषमता कैसे समाप्त हो जैसी क्रांतिकारी किताबों की रचना की है। यदुनंदन प्रसाद मेहता, यदुनंदन प्रसाद मेहता का जन्म कुशवाहा परिवार में पुराना शाहबाद जिले के जीतुरा गांव के लाखन टोला में अठारह फरवरी उन्नीस सौ ग्यारह को हुआ था। उन्होंने 1940 में त्रिवेणी संघ का बिगुल नामक महत्वपूर्ण पुस्तक की रचना की। उनकी अन्य पुस्तकें हैं आगे बढ़ने की राहें, गांव का सोना, आगे बढ़ो, कुशवाहा प्रकाश आदि। इसके अतिरिक्त उन्होंने शोषित पुकार नामक पत्रिका का संपादन भी किया। महाराज सिंह भारती, महाराज सिंह भारती का जन्म 1918 में उत्तर प्रदेश के मेरठ जनपद में हुआ। ये जाति के जाट थे। महाराम स्वरूप वर्मा के निकट सहयोगी रहे और अर्जक संघ से जुड़े रहे। सृष्टि एवं प्रलय, ईश्वर की खोज, महान भारत के बोने नेता, पाप पुण्य क्यों और कैसे, भारत का नियोजित दिवाला, जनतंत्र की हत्या, कृषि क्रांति, किसान नेतृत्व, कमेरा हिंदुत्व बनाम लुटेरा हिंदुत्व, धर्म का धंधा आदि इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। फणीश्वरनाथ रेणु, फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म 4 मार्च 1921 को बिहार प्रांत के पूर्णिया जिले के अंतर्गत ओरिया हिंगना नामक गांव में हुआ था। वे obc के धानुक जाति से आते हैं। मैला आंचल, प्रति परिकथा, दीर्घ तपा, जुलूस, कितने चौराहे जैसे उपन्यास प्रमाणित करते हैं कि रेणु ग्रामीण आंतरिक वास्तविकताओं को obc के परिप्रेक्ष्य में उठाने में समर्थ रहे हैं। ठुमरी, आदिम रात्रि की महक, अगिन खोर आदि उनकी प्रमुख कहानी संग्रह हैं। रामस्वरूप वर्मा, रामस्वरूप वर्मा का जन्म 1923 में कानपुर के ग्राम गोरीकरण के कुर्मी परिवार में हुआ था। वे राम मनोहर लोहिया के निकट सहयोगी और उनके वैचारिक मित्र थे। क्रांति क्यों और कैसे, ब्राह्मणवाद की सब परीक्षा, अछूत समस्या और समाधान, ब्राह्मण महिमा क्यों और कैसे, मनुस्मृति राष्ट्र का कलंक, निरादर कैसे मिटे, अंबेडकर साहित्य की जब्ती और बहाली, भंडाफोड़, मानववादी प्रश्नोत्तरी आदि रामस्वरूप वर्मा की महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। R L Chandapuri, R L Chandapuri का जन्म 1923 में पटना के जिले के बसुहार गांव में हुआ था। ये कुर्मी जाति से आते हैं। उन्नीस सौ नवासी उनचास में इन्होंने पिछड़ा वर्ग नामक हिंदी साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन किया। भारत में ब्राह्मण राज और पिछड़ा वर्ग आंदोलन इनकी प्रमुख पुस्तक हैं।
विजयदान देथा का जन्म 1926 में बोरुंदा राजस्थान के obc परिवार में हुआ था। उषा काव्य संग्रह, बापू के तीन हत्यारे, आलोचना, साहित्य और समाज, निबंध, महामिलन उपन्यास आदि इनकी प्रमुख कृतियां हैं, पर वे मूलतः राजस्थानी साहित्य में अपने योगदान के लिए याद किए जाते हैं। चौदह खंडों में प्रकाशित बातारी फुलवारी राजस्थान साहित्य में राजस्थान साहित्य उनकी ख्यात करती है। राजेंद्र यादव। राजेंद्र यादव का जन्म अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को उत्तर प्रदेश के आगरा में हुआ। ये obc यादव परिवार से आते थे। राजेंद्र यादव ने कहानीकार, उपन्यासकार, आलोचक, संपादक के रूप में विशेष ख्याति अर्जित की। देवताओं की मूर्तियां, खेल खिलौना, जहां लक्ष्मी कैद है, अभिमन्यु की आत्महत्या, छोटे छोटे ताजमहल, किनारे से किनारे तक, टूटना एवं चौकटे तोड़ते त्रिकोण उनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। सारा आकाश, उखड़े हुए लोग, कुल्टा, सह और मात, अनदेखे अनजान पुल, मंत्रविद आदि उनकी प्रमुख उपन्यास हैं। obc से संबंधित अनेक टिप्पणियां उनके द्वारा संपादित हंस के संपादकीय में दर्ज हैं। कुमार विमल। हिंदी के प्रसिद्ध आलोचक कुमार विमल का जन्म यादव परिवार में बारह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को लखीसराय जिले के पछिना गांव में हुआ। मूल्य और मीमांसा, महादेवी वर्मा एक मूल्यांकन, सौंदर्य शास्त्र के तत्व, छायावाद का सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन आदि उनकी प्रमुख आलोचनात्मक पुस्तकें हैं। उनके obc संबंधी विचार उनकी पुस्तकें साहित्योत्तर में मिलते हैं। मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस हिंदी के ऐसे पहले लेखक हैं जिन्होंने अपना परिचय obc रचनाकार के रूप में दिया। उनका जन्म 1933 में ग्राम बेहटा लखनऊ के श्रमिक obc परिवार में हुआ था। उनके उन्होंने नाटक, उपन्यास, आलोचना, इतिहास सभी कुछ लिखा है। वे दलित, obc, जनजातियों अल्पसंख्यकों के हितों के लिए अनवरत संघर्ष करते रहे। आला अफसर, कालातीत, नारकी, दंड विधान, हस्तक्षेप आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। और अंतिम में मधुकर सिंह। मधुकर सिंह का जन्म पश्चिम बंगाल के मिदनापुर जिले में 2 फरवरी उन्नीस सौ चौंतीस को कुशवाहा परिवार में हुआ था, परंतु मूल रूप से बिहार के भोजपुर जिले के गांव धरारा के निवासी थे। सबसे बड़ा छल, सीताराम नमस्कार, जंगली सुअर, उत्तर गाथा, गाथा, अग्नि देवी, धर्मपुर की बहू, अर्जुन जिंदा है, न, नपुंसक, आचार्य चाणक्य, कथा कहो कुतिमाई, समकाल, बाजत अनहद ढोल आदि उनकी प्रमुख उपन्यास हैं। उनके कई कहानी संग्रह प्रकाशित हैं। पूरा सन्नाटा, भाई का जख्म, अग्नु पकापड़, पहला पाठ, पाठशाला, माई, पहली मुक्ति, हरिजन सेवक आदि उनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। ये था साथियों अन्यों का गौरवशाली इतिहास राजेंद्र प्रसाद सिंह की कलम से। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।